Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ अमेजिंग टिप्स और उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी, आपको पसंद आएंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
विंटर सीज़न वैसे तो अच्छा लगता है बट काफ़ी सारी प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती हैं। जैसे हम लोग वॉक करने जाते हैं तो शूज़ गंदे हो जाते हैं, तो उन्हें क्लीन करना विंटर सीज़न में बहुत मुश्किल काम होता है क्योंकि वो सूखते नहीं हैं काफ़ी दिन तक। तो उसके लिए यहाँ पर मैं आपके साथ टिप्स शेयर कर रही हूँ। ये आप देख सकते हैं जूतों की हालत, और बच्चों के शूज़ के साथ तो ये अक्सर ही होता है क्योंकि उन्हें खेलना भी होता है चाहे मौसम कैसा भी हो। तो ये देख सकते हैं आप जूतों की हालत, बिल्कुल मिट्टी लगी हुई है सारी तरफ। तो इसके लिए यहाँ पर जो मैं फॉलो करती हूँ वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर ये मैंने DIY wipe बनाए हुए हैं, इनका मैं यूज़ कर रही हूँ। ये मैंने किस तरह से बनाया इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, नहीं तो आप नॉर्मल जो वाइप होते हैं बेबी वाइप, उनका भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर शूज़ को क्लीन करते हुए हमें दो स्टेप करने हैं। पहला तो जो ऊपर वाला फैब्रिक वाला पोर्शन होता है उसे तो हम बेबी वाइप से इस तरह से रब करते हुए क्लीन करेंगे। इस तरह से जितनी भी डस्ट होती है, इस तरह की जो नेट भी होती है लगी हुई, उसको भी अगर आप रब करेंगे अच्छे से तो वो बहुत सारी धूल को एब्जॉर्ब कर लेता है और आपका शूज़ एकदम चमकता हुआ आपको दिखाई देगा। तो आप ये देख ही सकते हैं, यहाँ पे मैं दोनों शूज़ आपको दिखा देती हूँ, मिट्टी ऑलमोस्ट गायब ही हो गई है। और आप इसको कम जब ये रहें गंदे तभी क्लीन कर लें तो बहुत ईजी रहता है। नेक्स्ट यहाँ पर मैंने लिया है टूथपेस्ट, कोई भी टूथपेस्ट आप ले सकते हैं और इसका यूज़ हम करेंगे जो हमारे शूज़ के सोल होता है, साइड से जो पार्ट दिखता है वाइट कलर का या किसी और भी कलर का आपके शूज़ में है, स्पेशली वाइट कलर के बहुत ज़्यादा गंदे लगते हैं, तो उसको क्लीन करने के लिए हम यूज़ करें यहाँ पे टूथपेस्ट। तो टूथपेस्ट को आप किसी ब्रश की हेल्प से इस तरह से लगा दें और उसके बाद वाइप कर लें। वाइप करने के बाद आपका शूज़ बिल्कुल शाइन करने लगेगा। ये आप देख सकते हैं, पहला वाला शूज़ आपने देखा कितना गंदा था और ये जो क्लीन करने के बाद शूज़ की हालत है, काफ़ी डिफरेंस आ गया है ऊपर से भी और सोल भी बहुत अच्छे से क्लीन हो गया है। तो इस तरह से आप भी ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल मेथड है, आपको पाँच से दस मिनट लगने वाले हैं अगर आप इसे रेगुलर बेसिस पे करते हैं। तो आप भी ये ट्राई कर सकते हैं। अगर पसंद आती है तो फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अक्सर हम चाहते हैं कि हमारा फ्लोर एकदम शाइन करे, उसमें दाग धब्बे नहीं हो, तो आप जो रेगुलर बेसिस पे अपना फ्लोर क्लीनर यूज़ करते हैं पानी के साथ में, उसको तो आप ऐड कीजिएगा ही, साथ ही उसमें आप ऐड कर सकते हैं वैनिश। वैनिश आप लिक्विड फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं या पाउडर भी है तो वो भी एक चम्मच आप डाल दें। और ये प्रैक्टिस आप महीने में एक बार भी करते हैं तो आप देखेंगे कि जो आपके फ्लोर पर दाग हैं वो काफ़ी हद तक क्लीन हो जाते हैं, साथ ही एक शाइन भी बनी रहती है। इसी तरह से वुडन फ्लोरिंग है या मार्बल फ्लोरिंग या फिर टाइल्स हैं, किसी भी सरफेस पर ये अच्छे से काम करता है। तो महीने में एक बार या स्टार्टिंग में अगर बहुत धब्बे हैं तो आप वीक में एक बार भी इसे ट्राई कर सकते हैं।
फ्रिज में दूध रखने के लिए हम इस तरह के पतीले का यूज़ करते हैं, क्योंकि इसी में हम बॉईल करते हैं और इसी में फिर हम मलाई को सेट करने के लिए भी छोड़ते हैं। तो रात में तो आप इस तरह से कर सकते हैं क्योंकि हमने मलाई उसी में सेट करनी होती है, बट एक बार आप जब मलाई को निकाल लें और दिन भर का जो दूध है उसे स्टोर आप इस तरह से केटल में या किसी बड़े मग में, ग्लास में या किसी और बड़े बर्तन में आप रख सकते हैं जो कम जगह घेरे, वर्टिकल स्पेस यूज़ करें। तो इस तरह से फ्रिज में आपको काफ़ी स्पेस एक्स्ट्रा मिल जाती है। और जो दूध का बर्तन है उसके नीचे कुछ इस तरह का ज़रूर रखें जिससे कोई भी दूध के दाग हैं तो वो सरफेस पे नहीं लगे, तो बहुत ही ईजी हो जाता है हमारा काम। विंटर में हमारी केटल भी किचन में काफ़ी यूज़ होती है और काफ़ी यूज़ होने की वजह से उसमें काफ़ी सारे हार्ड वाटर के स्टेन हो जाते हैं, जिनको क्लीन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है अगर उसे आप लंबे टाइम तक के लिए छोड़ दें। यहाँ पर तो मेरी केटल थोड़ी सी जल भी गई है, जिसके ऊपर फिर से हार्ड वाटर के स्टेन आ गए हैं। तो आज मैं इस केटल को क्लीन कर रही हूँ, आपके साथ शेयर करूँगी किस तरह से मैं करती हूँ, क्योंकि ग्लास केटल में थोड़ा सा लगता है कि कई बार किस तरह से इसको रगड़ नहीं सकते, तो किस तरह से क्लीन करें। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम लेंगे विनेगर। तो यहाँ पर हाफ़ कप जितना विनेगर मैंने लिया है, इसको हम डाल देंगे केटल में। केटल में कोई पानी वगैरह अभी मिस ऐड नहीं करेंगे, सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे विनेगर। तो ये मैंने डाल दिया है हाफ़ कप विनेगर। और विनेगर के ऊपर हम ऐड करने वाले हैं एक और इंग्रेडिएंट जो कि है बेकिंग सोडा। तो यहाँ पर ये वन टीस्पून जितना बेकिंग सोडा मैंने लिया है, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। जैसे हम इसमें ऐड कर देंगे, इसमें बहुत ही अच्छा रिएक्शन होता है। इसे आप हो जाने दें अच्छे से, ये बबल जब फॉर्म हो जाए और एक बार सेटल हो जाए, उसके बाद आप इसमें ऐड करें पानी। वन फोर्थ तक या हाफ तक आप इसको फिल कर सकते हैं। तो देखिए मैंने फिल कर दिया है। इसके बाद आप इसमें लगा दें लिड। और अगर आपके पास लेमन पील पड़ी हुई है, यूज़ लेमन है या ख़राब लेमन है, तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। जैसे मेरे पास एक लेमन ख़राब हुआ हुआ था तो इसको मैंने इस तरह से डाल दिया, हल्का सा जूस इसका निकाल के। और इसके बाद अब हम करेंगे केटल को ऑन और यहाँ पर आने देंगे एक अच्छा सा बॉयल, दो तीन बॉयल इसमें अच्छे से आने दें ताकि इसमें जो स्टीम बने वो भी अंदर जो हमारे हार्ड स्टेन है उनको लूज़ करने में हेल्प करे, साथ ही जो ये सोल्यूशन बने वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग काम करता है। तो इस तरह से देखिए इसे मैंने कर दिया था, दो तीन बॉयल आने दिए थे। अब ये पानी को हम निकाल लेंगे अलग और इस केटल को अब हम क्लीन करेंगे। तो ये पानी हमारे पास है, इसको आप और भी बहुत सारी चीज़ों में क्लीनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन बन के ये रेडी हो गया है। इसमें आप कोई भी डिश लिक्विड डालिए, बर्तन धोने के लिए बहुत अच्छा है। इसके बाद हम लेंगे इस तरह का एक ब्रश, प्लास्टिक का सॉफ्ट ब्रश लेंगे और उससे हम इसको इस तरह से रब करेंगे तो बहुत ही इजीली सारे दाग छूट जाते हैं। आप ऊपर इस तरह से कर सकते हैं लिड को भी। आप यहाँ पर ध्यान रखिए जहाँ पर थोड़ा सा गैप है या अंदर पानी जाने के चांसेस हैं वहाँ पे आप ये पानी वाला कुछ भी चीज़ उसमें जाने नहीं दें, उसको आप प्रिवेंट करके रखें। तो इस तरह से अंदर अंदर मैंने इसको अच्छे से क्लीन कर दिया है, रब कर दिया है। आप इस तरह से इसको लगाकर छोड़ भी सकते हैं थोड़ी देर। तो मैंने इसको पाँच दस मिनट इस तरह से रख दिया था और अब इस लिक्विड को हम इस तरह से थ्रो कर देंगे और अब इसको क्लीन करेंगे पानी से। अभी मैंने पानी से नहीं क्लीन किया, मैं आपको दिखाती हूँ, ऑलरेडी ये क्लीन हो चुका है। तो जो साइड वॉल पे थोड़े बहुत स्टेन है उनको क्लीन करने के लिए इस तरह से पानी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर आप ध्यान रखें कि बेस की तरफ कम पानी आए, थोड़ा बहुत आता भी है तो उसका आप ध्यान रखें कि उसको आप जल्दी से फिर कपड़े से साफ़ कर लें। तो इस तरह से देखिए केटल हमारी बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो गई है। नीचे की तरफ मैंने पानी नहीं लगाया है, जस्ट जो थोड़ा पानी ऊपर से गया है वही है, उसे हम इमीडिएटली क्लीन कर लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए हमारी केटल बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो गई है अंदर से, बट बाहर से भी जो रिम होता है उसमें हार्ड वाटर के थोड़े से स्टेन मुझे दिखाई दे रहे थे। तो यहाँ पर कोई भी कपड़ा आप ले लें और इसी पानी का यूज़ करके इसको इस तरह से हम रब करेंगे ताकि जो साइड में भी वाइट वाइट निशान हो जाते हैं वो इसके निकल जाएँ। तो यहाँ पर अब हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे, जस्ट हल्का सा ये लिक्विड यूज़ किया है और उसको लगा हुआ थोड़ी देर छोड़ देंगे। उसके बाद इसको हम किसी भी कपड़े से वाइप कर सकते हैं। अंदर से पानी निकालने के लिए आप इसको इस तरह से किसी चीज़ के सहारे पर इस तरह से रख दीजिए तो ये सारा पानी अंदर से ड्राई हो जाएगा। जब तक ये पानी इसका ड्राई होता है तब तक बचे हुए पानी का यूज़ आप कर सकते हो अपने सिंक को क्लीन करने के लिए, स्टेनलेस स्टील के बर्तनों को क्लीन करने के लिए। तो यहाँ पर अभी मेरे पास कोई बर्तन नहीं थे, तो यहाँ पर जो लेमन था उसी से मैं सारे सिंक को अच्छे से रब करूँगी और अब इसी पानी का यूज़ करके हम इसको वाइप कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से शाइन आ जाती है, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सा ये सोल्यूशन बनकर रेडी हुआ था। इसके बाद बस ये पानी सारा निकल गया है। अब किसी भी माइक्रोफाइबर क्लोथ से आप क्लीन कर लीजिए अपनी केटल को, ऊपर नीचे अंदर बाहर सारी तरफ से। इस तरह से ये सारे दाग इमीडिएटली निकल जाते हैं, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं। और एक चीज़ का आप ध्यान रखें, अगर आप नहीं चाहते कि बहुत ज़्यादा हार्ड स्टेन इसमें हो तो कभी भी नल का पानी इसमें बॉईल नहीं करें। आरओ का पानी है तो बहुत कम स्टेन आएंगे। मैं बीच में इसमें नल का पानी भी यूज़ करके क्लीनिंग के लिए पानी गर्म कर रही थी तो ये बहुत ज़्यादा गंदी हो गई थी। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ फाइनल कि किस तरह की ये लग रही है अंदर से। ये देखिए बहुत ही अच्छे से क्लीन हो गई है और वही नई वाली शाइन इसमें आ गई है। तो अगर आप भी केटल यूज़ करते हैं तो ये टिप ट्राई कर सकते हैं। और वीकली बेसिस पर अगर इसको इस तरह से क्लीन करते हैं तो बिल्कुल भी आपको गंदी नहीं दिखेगी। मेरी ये काफ़ी दिन से गंदी थी तो मैंने काफ़ी दिन बाद इसे क्लीन किया है।
वुडन फर्नीचर हम सभी के घर में होते हैं और हम सभी चाहते हैं कि उनकी शाइन सालों साल बनी रहे, बट कई बार क्या होता है कि हम टाइम नहीं दे पाते हैं उनकी मेंटेनेंस के ऊपर। तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, वुडन फर्नीचर को अच्छे से वाइप करके उसके ऊपर कोई भी इस तरह का कॉटन क्लोथ का कवर यूज़ कर सकते हैं या रनर यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से आप फर्नीचर के लुक को भी चेंज कर सकते हैं, साथ ही वो डैमेज होने से भी बच जाता है और आपकी क्लीनिंग का जो पार्ट है वो काफ़ी कम हो जाता है, क्योंकि
आप वीक में या टू वीक में इस कपड़े को बदल लीजिए क्लीनिंग करते टाइम पे, तो आपको बस कपड़ा ही चेंज करना है, बहुत ज़्यादा क्लीनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। साथ ही सामान जो रखें वो ट्रे में रखें तो उठाकर आप बहुत ही ईजिली उसे क्लीन कर सकते हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वुडन फर्नीचर की हम बात कर रहे हैं तो वुडन फर्नीचर में एक और प्रॉब्लम आती है, अगर उसमें ड्रॉर्स हैं तो उसके जो चैनल होते हैं वो कई बार इस तरह से फंसने लगते हैं कि उनकी वर्किंग स्मूथ नहीं रहती, चाहे वो इस तरह की कबर्ड्स की बड़ी ड्रॉर हो या चेस्ट ऑफ ड्रॉर की या बेड साइड टेबल की। तो यहाँ पर जो ये आप ड्रॉर देख रहे हैं ये बिल्कुल फंसने लगी है। पहले तो लगा कि इसके अंदर कोई कपड़ा फंस गया है या कुछ, बट ये सारी ही चैनल जो हैं वो काफ़ी ब्लॉक हो रहे थे। ये मौसम चेंज होने की वजह से भी हो जाता है। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए मार्केट में काफ़ी सारे स्प्रे आते हैं जो इसमें ग्रीसिंग का काम करते हैं। तो जो साइड में चैनल है उस पर आप इस तरह से जब स्प्रे कर देंगे तो यहाँ पर मैं लाकर का ये ए एम सेवेंटी यूज़ कर रही हूँ जो कि इसको काफ़ी स्मूथ कर देगा और इसको यूज़ करना भी काफ़ी ईजी है। यहाँ पर ये नोज़ल दिया हुआ है, इससे अगर आपका हाथ भी अंदर नहीं पहुँच रहा है तो इस नोज़ल के थ्रू आप वहाँ पे स्प्रे कर सकते हैं। तो ये मैं सारी साइड में पहले स्प्रे कर दूँगी और स्प्रे करने के बाद थोड़ी देर में इसे ऐसे ही छोड़ दूंगी। मैं आपको दिखाऊंगी उसके बाद कि ये किस तरह से स्मूथ हो चुका है। अभी मैं आपको इमीडिएटली बंद करके दिखा रही हूँ, तो काफ़ी हद तक ये ऑलरेडी स्मूथ हो चुका है। तो इस तरह से ही मेरे पास तो ये प्रोडक्ट पड़ा हुआ था तो मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, बट इसकी जगह पे आप डब्ल्यू डी फोर्टी भी यूज़ कर सकते हैं और कोई भी लोकल मार्केट में आपको दिखता है स्प्रे इस तरह का जो कि चैनल को लूज़ करता है, ये ग्रीस जो उसमें कम हो गई है उसको स्मूथ करने में हेल्प करता है, तो आप ले सकते हैं। और इस तरह का प्रोडक्ट आपको घर पे रखना ही चाहिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा काम आता है। अगर बहुत लंबे टाइम तक आप ध्यान नहीं देंगे इस तरह से तो फिर इनको रिकवर करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। इसी तरह का एक और प्रोडक्ट आता है जिसका नाम है डब्ल्यू डी फोर्टी, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। वो मल्टीपर्पज़ है, काफ़ी जगह आप उसका यूज़ कर सकते हैं। दरवाज़ों में कई बार आवाज़ आने लगती है उसके लिए यूज़ कर सकते हैं, क्लीनिंग के लिए ग्रीस कहाँ कहीं पे कम हो गई है उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जब भी आपको प्रॉब्लम दिखे इमीडिएटली उसका सोल्यूशन ढूंढ लें, अदरवाइज़ वो प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो। किसी भी पॉइंट पर अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है या आपके लिए ये कोई भी टिप हेल्पफुल रही है तो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे जानकर अच्छा लगेगा। साथ ही मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो क्रिएट कर पाऊँ और आपके साथ एक अच्छा कंटेंट शेयर कर पाऊँ। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.